Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं फिजिकल एजुकेशन की चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ। दोस्तों, आज का चैप्टर है गति विज्ञान एवं जैव यांत्रिकी विज्ञान यानी Kinesiology and biomechanics से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस मैं करा रही हूँ। इसका यह पार्ट नंबर 1 है दोस्तों। एंड दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों, कोई चार्ज नहीं है। एंड 100 से ज़्यादा videos previous year MCQs question के हैं एंड डेली बेसिस पे आपको चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस कराया जा रहा है। तो बेहतरीन तैयारी करना है तो मेरे चैनल से दोस्तों डेली बेसिस के लिए जुड़ जाइए एंड अपना सेल्फ स्टडी भी करते रहिए। तो चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि फ्लेक्शन का क्या अर्थ है। फ्लेक्शन मतलब होता है मुड़ना। फ्लेक्शन का क्या अर्थ है? तो दोस्तों फ्लेक्शन का अर्थ होता है दो हड्डियों के बीच का कोण कम होना। यानी जब अपने आप हैंड को मोड़ रहे हैं तो क्या हो रहा है, दो हड्डियों के बीच का जो है कोण कम हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सटेंशन का क्या अर्थ है। एक्सटेंशन मतलब विस्तार होना। आप फ्लेक्शन किए हैं उसको वापस अपनी स्थिति में ला देंगे तो आपका एक्सटेंशन हो गया। तो एक्सटेंशन का क्या अर्थ है, दो हड्डियों के बीच का कोण बढ़ जाना या शरीर के अंग का एनाटॉमिकल पोजीशन में वापस आ जाना। दोस्तों मैं Kinesiology यानी गति विज्ञान के अंतर्गत आपकी जो Joints movement है, गति, जोड़ों की गतियां हैं, उस वीडियो में सभी जोड़ों की गतियों के बारे में डिटेल में बताया गया है। दोस्तों उस वीडियो को देखने के बाद आपका सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। तो आप Kinesiology and biomechanics की प्लेलिस्ट में जाकर के उससे रिलेटेड सभी वीडियो देख सकते हैं। Newton's Low, उत्तोलक एंड Plane and axis, इन सब के बारे में डिटेल में जान सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एडक्शन का क्या अर्थ है। जैसे कि दोस्तों एबडक्शन एडक्शन होता क्या है, जब आप अपने हाथ को सीधे उठाएंगे अपने कंधे के लेवल तक तो वह एबडक्शन होगा। फिर वापस अपने हिप के पास लाएंगे पहले वाले पोजीशन में तो वो एडक्शन होगा। यहाँ पे पूछा है एडक्शन का क्या अर्थ है। यहाँ पे एडक्शन का अर्थ है शरीर का कोई अंग एबडक्शन मोमेंट के बाद शरीर के पास वापस आना या एनाटॉमिकल पोजीशन में आना एडक्शन कहलाता है।
नेक्स्ट है, अगर किसी मोमेंट में हाइपर लगा हो तो उसे अधिक दूर जाना कहते हैं। तो दोस्तों ये बात सही है या गलत, ये आपको देखना है। तो यहाँ पे ये सही है। अगर किसी मोमेंट में हाइपर लगा है, मोमेंट में या गति में, तो उसका मतलब होता है कि वह अधिक दूर जाना उसका अर्थ हुआ। नेक्स्ट है दोस्तों, इलेवेशन का अर्थ है शरीर के अंग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। दोस्तों यह एकदम सही है। इलेवेशन का अर्थ होता है शरीर के अंग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, सही है। नेक्स्ट है डिप्रेजन। इलेवेशन का उल्टा मूवमेंट करना होता है। तो दोस्तों डिप्रेजन इलेवेशन का उल्टा मूवमेंट करना होता है, ये राइट है, क्योंकि डीप इलेवेशन में हृदय की ऊंचाई से ऊपर तक उठाते हैं, जैसे आप कंधे को ऊपर तक उठाए फिर कंधे को नीचे लाएंगे तो वो आपका डिप्रेजन हो गया, ठीक है। तो इलेवेशन का जस्ट उल्टा हुआ, यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है प्रोनेशन का अर्थ शरीर के किसी भाग को लिटाकर उसके ऊपर के भाग को नीचे की ओर जाना, जैसे कि पेट के बल लेटना, हथेली जमीन की सतह की ओर होना। यह क्या कहलाएगा दोस्तों? जैसा कि आप सबको पता होगा यह प्रोनेशन कहलाएगा। तो ये क्या है? सही है, ठीक है। नेक्स्ट है सुपाइनेशन। शरीर के किसी भाग को लिटाकर उसके ऊपर के भाग को ऊपर की ओर ले जाना, जैसा कि पीठ के बल लेटना या हथेली आसमान की ओर होना, सुपाइनेशन कहलाता है। यह सही है कि गलत दोस्तों? एकदम राइट है। तो आप सुपाइनेशन और प्रोनेशन के बारे में जान गए होंगे दोस्तों। सुपाइनेशन में आपका चेहरा ऊपर की ओर होगा, आप पीठ के बल लेटेंगे, आपका हथेली आसमान की ओर रहेगा। और प्रोनेशन में आप पेट के बल लेटेंगे, आपका हथेली जमीन को स्पर्श करेगा और चेहरा नीचे की ओर रहेगा, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कार्य के वक्त मुख्य रूप से संकुचित होने वाली मांसपेशी को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों यदि आप कोई कार्य कर रहे हैं तो उस समय जो मुख्य रूप से मांसपेशी संकुचित हो रही है उसको प्राइम मूवर या एगोनिस्ट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशी के किसी कार्य के दौरान उस संकुचन को क्या कहते हैं जिसमें मांसपेशी न घटती है न बढ़ती है तथा तनाव बना रहता है। तो दोस्तों आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक, इन तीनों एक्सरसाइज के बारे में बता चुकी हूँ डिटेल में। इस वीडियो को आप देख लीजिएगा एक बार, सभी डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों संकुचन के दौरान मांसपेशी न तो घटती है न बढ़ती है और न उसमें कोई गति होती है, तनाव बना रहता है, तो उसे हम कहते हैं आइसोमेट्रिक। आइसोमेट्रिक का अर्थ होता है आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई, कोई चेंजिंग नहीं और तनाव बना रहता है। एग्जाम्पल के लिए दीवार को धक्का मारना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Kinesiology का तात्पर्य किस विज्ञान से है? तो दोस्तों Kinesiology का तात्पर्य है गति विज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशी के किसी कार्य के दौरान मांसपेशी घटती है और बढ़ती है और एक तनाव बना रहता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों जिसमें मांसपेशी घटती बढ़ती दोनों है और तनाव बना रहता है, गति मूवमेंट भी बना रहता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? आइसोटोनिक। ठीक है, आइसोटोनिक एक्सरसाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जब कोई मांसपेशी संकुचित होती है तो उसकी विपरीत दिशा की मांसपेशी प्रकुंचित होती है, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जब कोई मांसपेशी संकुचित होती है तो वहां पे जो मुख्य भूमिका संकुचन में अदा करती है उसको एगोनिस्ट या प्राइम मूवर कहते हैं, और उसकी विपरीत दिशा की मांसपेशी जो प्रकुंचित होती है उसे हम कहते हैं एंटागोनिस्ट मांसपेशी। यहाँ पे एंटागोनिस्ट सही होगा दोस्तों। प्राइम मूवर यानी एगोनिस्ट, एंटागोनिस्ट और फ्लेक्सर मांसपेशी और साइनर्जिस्ट मांसपेशी सब क्या होती हैं इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ दोस्तों। जैसा कि आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं दोस्तों, जैसे आप अपने आर्म यानी कि हैंड को फ्लेक्शन मोमेंट में लिए, यानी आपका वो मांसपेशी संकुचित हो रहा है, तो उस समय जो मुख्य भूमिका अदा कर रहा है, जो हमारा बाइसेप्स मसल्स है, वह हमारा मुख्य भूमिका यानी एगोनिस्ट का भूमिका अदा कर रहा है, और उसके विपरीत वाला मसल्स जो है, जो हमको प्रकुंचित कर रहा है विपरीत दिशा में, वो हमारा जो ट्राइसेप्स मसल्स है वो एंटागोनिस्ट का कार्य कर रहा है। तो आप समझ गए होंगे कि जब हम फ्लेक्शन कर रहे हैं तो हमारा बाइसेप्स मसल्स एगोनिस्ट का कार्य कर रहा है और ट्राइसेप्स मसल्स एंटागोनिस्ट का कार्य कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एबडक्शन का क्या अर्थ है? शरीर का कोई अंग बाहर की ओर जाना या उसके एनाटॉमिकल पोजीशन से दूर जाना। तो यहाँ पे इसमें क्या होगा? कोण बढ़ना या बाहर जाना या अंदर जाना, इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जब आप अपने हैंड को ऊपर उठाते हैं कंधे के लेवल तक, एबडक्शन करते हैं, तो हमारा उस समय जो हाथ होता है हमारे एनाटॉमिकल यानी शरीर से दूर जाता है और उसमें क्या होता है, हमारा कोण बढ़ता है। क्या होता है? कोण बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Biomechanics के नियम से कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। जैसे कि क्वेश्चन है, न्यूटन के पहले नियम को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों न्यूटन के पहले नियम को क्या कहा जाता है?
जड़त्व का नियम। क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम। और कई नामों से इसको जाना जाता है दोस्तों, जैसे कि जड़त्व का नियम, जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम। इतने नामों से आपका न्यूटन के प्रथम नियम को जाना जाता है। तो इन नामों को जानना आपको आवश्यक है। नेक्स्ट है दोस्तों, न्यूटन के दूसरे नियम को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों न्यूटन के दूसरे नियम को कहा जाता है त्वरण का नियम। ठीक है, और त्वरण के नियम को संवेग का नियम, law of motion, law of acceleration, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम आदि नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट है न्यूटन के तीसरे नियम को क्या कहते हैं? तो न्यूटन के तीसरे नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं और इसको एक्शन रिएक्शन का नियम, काउंटर फोर्स का नियम और लॉ ऑफ रेसिप्रोकल का एक्शन का नियम भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर थ्रो में हैमर घुमाते समय कौन सा फोर्स लगता है? तो दोस्तों हैमर थ्रो में जब हैमर को हम घुमा रहे हैं तो उस समय हमारे केंद्र की तरफ बल लग रहा है, यानी कि अभिकेंद्रीय बल, जिसे हम सेंट्रीपिटल फोर्स बोलते हैं, लग रहा है। तो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीपिटल जो बल होता है, तो सेंट्रीपिटल यानी कि अभिकेंद्रीय बल, यानी जो बल केंद्र की तरफ लग रहा है, और सेंट्रीफ्यूगल यानी कि अपकेंद्रीय बल जो केंद्र से बाहर की तरफ लग रहा है। तो जो हम हैमर को घुमा रहे हैं तो उस समय जो बल लग रहा है, फोर्स लग रहा है, वो अंदर की तरफ लग रहा है, केंद्र की तरफ, तो वहां पे अभिकेंद्रीय बल यानी कि सेंट्रीपिटल बल लगेगा। नेक्स्ट है, हैमर थ्रो में हैमर को छोड़ते वक्त कौन सा फोर्स लगता है? तो इसमें दोस्तों अपकेंद्रीय बल लगेगा, यानी बाहर की तरफ फोर्स लगेगा, अपकेंद्रीय बल यानी सेंट्रीफ्यूगल बल लगेगा, फोर्स लगेगा। नेक्स्ट है, सेंट्रीपिटल तथा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स न्यूटन के कौन से नियम में आते हैं? तो दोस्तों यह आता है न्यूटन के तीसरे नियम क्रिया प्रतिक्रिया के नियम में, यानी एक्शन रिएक्शन के नियम में। नेक्स्ट है, सेंट्रीपिटल तथा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में आपस में क्या संबंध होता है? तो दोनों दोस्तों बराबर होते हैं। यदि जिस गति से आप किसी वस्तु पर फोर्स लगाएंगे वो वस्तु भी आप पर उतना ही फोर्स लगाएगा, यानी क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, यानी किसी वस्तु पर जितना बल आप लगाएंगे उतना ही बल वस्तु हम पर भी लगाती है। नेक्स्ट है दोस्तों, जड़त्व के अध्ययन से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों जड़त्व का नियम यह कहता है कि यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वह विरामावस्था में ही रहेगी, अगर गति अवस्था में है तो गति अवस्था में ही रहेगी, जब तक कि उस वस्तु पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा कि किसी भी चीज का आराम व गति का अध्ययन जड़त्व के अध्ययन से तात्पर्य है। नेक्स्ट है, इंटरनल फोर्स, आंतरिक बल किसे कहते हैं?
दोस्तों बल जो है दो प्रकार का होता है, इंटरनल फोर्स और एक्सटर्नल फोर्स, यानी आंतरिक बल और बाह्य बल। इंटरनल फोर्स जो होता है वह मांसपेशी द्वारा लगाए गए बल को इंटरनल फोर्स कहते हैं या आंतरिक बल कहते हैं। नेक्स्ट है एक्सटर्नल फोर्स किसे कहते हैं, यानी बाह्य बल किसे कहते हैं। तो दोस्तों जो हमारा घर्षण बल होता है, गुरुत्वाकर्षण बल होता है, हवा का प्रतिरोध होता है, ये सभी आते हैं आपके एक्सटर्नल फोर्स यानी बाह्य बल में। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, ए एंड बी। नेक्स्ट है दोस्तों, एक खिलाड़ी जब किसी बॉल को कैच लेता है तो बॉल का हाथों में संपर्क आने के बाद वो हाथों को नीचे की ओर तरफ खींचता है। यहाँ पर न्यूटन का कौन सा नियम लगता है? तो यहाँ पे न्यूटन का तीसरा नियम क्रिया प्रतिक्रिया यानी एक्शन रिएक्शन का नियम लगता है। यानी कि बॉल जिस गति से आपके पास आएगा आप कैच करेंगे उसी गति से आपका हाथ भी पीछे जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, स्पीड किसे कहते हैं? तो दोस्तों स्पीड बराबर होता है दूरी बटा समय, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि कोई वस्तु S1 speed से जा रही है तथा S2 speed से आती है तो उसकी औसत चाल क्या होगी? दोस्तों औसत चाल बराबर दूरी बटा समय होगा। तो यहाँ पे 2 S1 minus गुणे S2 upon S1 plus S2 हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मांसपेशी की इकाई क्या है? तो दोस्तों मांसपेशी की इकाई जो है वह माइक्रॉन होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, फोर्स की इकाई क्या है, यानी बल की इकाई क्या है? तो बल की इकाई क्या है? न्यूटन, ठीक है। तो पूछा जाता है कि फोर्स यानी बल का एसआई मात्रक क्या है, तो न्यूटन। नेक्स्ट है दोस्तों, स्पीड की इकाई क्या है? स्पीड की इकाई दोस्तों मीटर प्रति सेकेंड या किलोमीटर पर आवर है। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना है, इस बार यूपीटीजीटी में स्पीड की इकाई पूछा था दोस्तों, यहाँ पे कई लोग गलती कर दिए थे दोस्तों। यहाँ पे ऑप्शन में दे दिया था मीटर प्रति आवर और किलोमीटर पर आवर, तो यहाँ पे किलोमीटर पर आवर आपका सही था, बहुत लोगों ने मीटर प्रति पर आवर लगा दिया था। तो यहाँ पे अगर मीटर रहेगा तो उसके साथ सेकेंड रहेगा और किलोमीटर रहेगा तो उसके साथ आवर रहेगा। तो मीटर प्रति सेकेंड होगा या तो किलोमीटर पर आवर, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है एक्सीलरेशन की इकाई क्या है? एक्सीलरेशन यानी त्वरण की इकाई है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। क्या है? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। नेक्स्ट है अभिकेंद्रक बल का सूत्र क्या है? अभिकेंद्रक बल यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स का बल है mv² upon r। क्या है? mv² upon r। Next है दोस्तों, वर्क की इकाई क्या है, यानी कार्य की इकाई क्या है दोस्तों? जूल है।
नेक्स्ट है एनर्जी की इकाई क्या है दोस्तों? एनर्जी का भी इकाई है आपका जूल। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा वर्क एंड एनर्जी दोनों की इकाई है जूल। नेक्स्ट है दोस्तों पावर की इकाई क्या है? तो पावर की इकाई दोस्तों वाट है, इसको वाट से मेजर किया जाता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है फोर्स के बराबर क्या होता है, यानी कि जो बल है फोर्स के बराबर इसका होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। क्या होता है? द्रव्यमान गुणे त्वरण। नेक्स्ट है मोमेंटम के बराबर क्या होता है? तो दोस्तों मोमेंटम का सूत्र होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड इसका इकाई होता है। नेक्स्ट है दोस्तों 1/2 mv² किसे कहते हैं? तो दोस्तों यह होता है आपका काइनेस्थेटिक एनर्जी का को हम कहते हैं 1/2 mv²। Next है दोस्तों एक्सीलरेशन बराबर क्या होता है? एक्सीलरेशन यानी कि त्वरण, इसका सूत्र होता है अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपान समय अंतराल। नेक्स्ट है दोस्तों वर्क के बराबर क्या होता है? वर्क यानी कार्य, कार्य बराबर होता है दोस्तों बल गुणे विस्थापन। यानी कार्य क्या है? कार्य वह है जो किसी वस्तु पर बल की दिशा में उसको विस्थापन किया जाए, बल लगाकर किसी वस्तु को बल लगाकर उसको बल की दिशा में विस्थापित किया जाए, वही कार्य होता है। तो कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होता है। नेक्स्ट है दोस्तों काइनेटिक एनर्जी के बराबर क्या होता है? तो काइनेटिक एनर्जी का सूत्र होता है 1/2 mv²। Next है दोस्तों रेडियन बराबर क्या है? तो रेडियन बराबर 1 रेडियन बराबर 57.3 डिग्री होता है, 57.3 अंश होता है एक रेडियन बराबर। नेक्स्ट है दोस्तों किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड किसकी इकाई है? तो दोस्तों किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड मोमेंटम की इकाई है। आप ध्यान में रखिएगा इन सब चीजों को दोस्तों। और भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपका फोर्स का, यानी कि बल के मात्रक का, कि बल का जो एसआई मात्रक है वो तो न्यूटन है, और उसका फोर्स यानी बल का सीजीएस पद्धति में क्या मापक है, इकाई है। तो बल का मात्रक सीजीएस पद्धति में, सीजीएस का फुल फॉर्म होता है सेमी ग्राम सेकेंड, जिसका मात्रक है सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक है डाइन। एमकेएस पद्धति, एमकेएस का फुल फॉर्म होता है मीटर किलोग्राम सेकेंड। एमकेएस पद्धति में बल का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। एंड एफपीएस का फुल फॉर्म होता है फुट पाउंड सेकेंड। एफपीएस पद्धति में बल का मात्रक होता है पाउंडल। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। और जितने भी क्वेश्चन बचे हुए हैं गति विज्ञान एवं जैव यांत्रिकी विज्ञान यानी कि Kinesiology and biomechanics से नेक्स्ट वीडियो में होगा दोस्तों। अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके अंतर्गत जो आपको एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा, सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।